Hello everyone, this is Shivangi और आज हम लोग Multimedia में unit two memory and storage devices के बारे में पढ़ेंगे। तो प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने देखा था storage devices किसको कहते हैं, उसके साथ साथ memory hierarchy, memory के ट्रीज, प्राइमरी memory के टाइप्स, सेकेंडरी memory के टाइप्स, और हम लोग ने रैम के टाइप्स को देखा था। रैम किसे कहते हैं और रैम के टाइप्स क्या-क्या होते हैं उसको हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में देख लिया था। तो देखिए, आप लोगों ने इतने पार्ट को प्रीवियस क्लास में देख लिया है। रैम किसे कहते हैं, रैम के कितने टाइप्स होते हैं, डी रैम, एस रैम और एक और एडवांस टाइप्स देखा हम लोगों ने जिसको क्या बोलते हैं, आर डी रैम, इसको भी हम लोगों ने पढ़ा। तो आज की क्लास में हम लोग ROM के टाइप्स को देखेंगे और उसके साथ-साथ बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि एम बी क्या होते हैं, जी बी क्या होते हैं, बिट क्या होते हैं, बाइट क्या होते हैं। तो उसे हम लोग आज पढ़ेंगे कि सबके साइज़ क्या-क्या होते हैं। तो इसे आप लोग अच्छे से देखिएगा क्योंकि ऑब्जेक्टिव में आप लोगों से बहुत बार पूछा जा सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। What is ROM? ROM stands for read only memory, ठीक है। Stores information that can only be read. तो हम लोग ने प्रीवियस क्लास में ही बोला था रैम और ROM में क्या डिफरेंस है। रैम में हम लोग रीड एंड राइट दोनों कर सकते हैं, बट ROM में सिर्फ हम लोग इंफॉर्मेशन को रीड कर सकते हैं। तो फर्स्ट डिफरेंस ध्यान रखिए, ROM स्टैंड्स फॉर, इसके नाम से ही है, read only memory, stores information that can only be read. Modifying the data is difficult. ROM में क्या होता है, डेटा को मॉडिफाई करना डिफ़िकल्ट होता है। ROM is also a type of non volatile storage, which means that the information is stored even if the component loses power. क्या होता है, सेकेंड डिफरेंस आप लोग ध्यान रखिए, रैम जो है मेरा वोलेटाइल memory है, बट ROM जो है मेरा नॉन वोलेटाइल memory है, क्योंकि रैम मेरा क्या है, टेम्प्रेरी स्टोरेज है, बट ROM मेरा क्या है, परमानेंट स्टोरेज है। जिसमें क्या होता है कि अगर मेरा कंप्यूटर का पावर लॉस किसी भी कंपोनेंट के ऊपर जब मैंने स्टोर कर रखा है, अगर उसका पावर लॉस हो गया या किसी तरह से फेलियर हो गया डिवाइस मेरा, तो उसके डेटा स्टोर जो होते हैं वो कभी भी लॉस नहीं होते हैं, ठीक है। इसलिए ROM को हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन वोलेटाइल स्टोरेज। क्लियर। अब देखिए, there are few basic ROM types. यहाँ पे ROM के टाइप्स हैं P ROM, E P ROM and double E P ROM, ठीक है। ये तीन इसके बेसिक टाइप्स हैं और एक और ROM के टाइप्स है। जिस तरह रैम में हम लोगों ने एक थर्ड एडवांस वर्जन देखा, उसी तरह यहाँ पे flash double E P ROM है, जो कि ई पी ROM के ही कुछ एडवांटेज जो इसमें नहीं होंगे वो इसमें पाए जाएंगे। तो हम लोग वन बाय वन करके सारे ROM के पार्ट्स को देखेंगे।
तो सबसे पहले P ROM creating ROM chips from scratch is time consuming and very expensive in small quantities. For this reason, developers created a ROM known as programmable read-only memory. Blank PROM chips can be brought in low cost and coded by user with a programmer while buffering. अब क्या होता है देखिए, जब कभी भी हम लोग न्यू ROM लेते हैं उसको उसको लेना बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है। मतलब अगर हम ROM में एक सिंपल सा ROM चिप लेते हैं हम लोग तो उसको क्या होता है कि उसको लेना और उसके अंदर जो प्रोग्राम किया हुआ होता है ऑलरेडी वो बहुत कॉस्टली होता है और बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है। बट पी ROM में क्या होता है, अगर हम सिंपल सा पी ROM चिप्स ले लेते हैं जो कि कम दाम पे आता है, उसको क्या होता है, प्रोग्रामर जो होता है उसको रीप्रोग्राम्ड कर सकता है और उसमें कम टाइम लगता है। तो समझ रहे हैं, मतलब जो मेरा सिंपल ROM होता है, जो सिंपल ROM होता है ये ऑलरेडी प्रोग्राम्ड किया हुआ होता है, तो इसको मॉडिफाई करना भी टफ होता है और ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है। अगर हम लोगों को इस ROM के अंदर कोई भी मॉडिफिकेशन करना होता है तो वो टफ होता है, ठीक है, और बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है। अगर हम लोग सिंपल सा कोई ब्लैंक पी ROM ले ले तो क्या होता है, जो भी डेवलपर होते हैं ये कम दाम में देता है, जो भी डेवलपर होते हैं इसको रीप्रोग्राम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसके और इसके में यही डिफरेंस है कि मेरा ROM और पी ROM में क्या है, ROM ज़्यादा कॉस्टली होता है, वहीं पे पी ROM जो होते हैं ब्लैंक आते हैं, जिस तरह हम लोग सी डी वी डी लेते थे तो उसी तरह ब्लैंक पी ROM चिप्स क्या होते हैं, कम दाम पे आते हैं और जो प्रोग्रामर होते हैं, जो कोडर होते हैं उसको प्रोग्राम्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो पी ROM क्या है, इसके नाम से है प्रोग्राम्ड रीड ओनली memory, ठीक है। It is used in digital electronic devices to store permanent data, okay. It is available in low cost as compare to other RAM, ठीक है। ये बाकी रैम के कंपेयर में ये क्या होते हैं, आ, कम दाम पे मिलते हैं, क्योंकि हम लोग एक ब्लैंक पी ROM खरीद सकते हैं जिसको हम लोग लो कॉस्ट पे खरीद सकते हैं और उसको रीप्रोग्राम कर सकते हैं प्रोग्रामर की हेल्प से। ये हुआ मेरा पी ROM, ठीक है। नेक्स्ट है ई पी ROM। ई पी का फुल फॉर्म क्या हो गया, erasable programmable read only memory, ठीक है। Is a programmable read only memory that can be erased and reused and it is non volatile memory. We can erase the data in this EPROM by using high voltage UV light. देखिए क्या होता है कि PROM को हम लोग क्या करते हैं, PROM को हम लोग, ये PROM का क्या आ, मतलब डेफिनेशन है, ऐसा ROM जिसको हम लोग प्रोग्राम्ड कर सकते हैं, ये हुआ PROM। अब यहाँ पे लगा EPROM, इसमें क्या हुआ, ऐसा ROM जिसको हम लोग यूवी रेस की हेल्प से, यूवी रेस की हेल्प से इरेज कर सकते हैं और उसको रीप्रोग्राम किसकी हेल्प से कर सकते हैं, पी ROM की हेल्प से। इसलिए इसके डेफिनेशन में क्या है, इसके नाम में है ई पी ROM, मतलब ऐसा ROM जिसको हम लोग इरेज कर सकते हैं यूवी रेस से और उसको रीप्रोग्राम, इरेज करने के बाद क्या होगा, वो मेरा ROM खाली हो जाएगा। उसको रीप्रोग्राम किसकी हेल्प से करेंगे, पी ROM की हेल्प से, जहाँ पे डेवलपर फिर से वो एक ब्लैंक ब्लैंक हो जाएगा, जैसे ही हम लोग इरेज करेंगे यूवी रेज से, तो क्या होगा, मेरा जो ROM होगा वो फिर से ब्लैंक हो जाएगा। ब्लैंक होने के बाद उसको हम लोग किससे प्रोग्राम करेंगे, पी ROM से फिर से हम लोग प्रोग्राम्ड कर सकते हैं। Clear? In E P ROM we need to erase each and every cell. E P ROM में क्या होता है, हम लोगों को हर एक सेल को इरेज करना होता है। किसकी हेल्प से, ध्यान रखना है। ई पी ROM में हम लोग यूवी रेस की हेल्प से हम लोग हर एक सेल को इरेज करते हैं। We can't erase data in RAM, P ROM only we can erase data in E P ROM. ठीक है, रैम में क्या होता है, हम लोग डेटा को इरेज नहीं कर सकते हैं, but we can erase data in P ROM. E P ROM में हम लोग डेटा को इरेज कर सकते हैं, इतना ध्यान रखना है। क्या था अभी तक हम लोगों ने क्या क्या देखा कि पी ROM में, पी ROM में किसी भी डेटा को इरेज नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि सिर्फ इसमें हम लोग प्रोग्राम्ड करते हैं। बट ई पी ROM क्या है मेरा, इरेजेबल, मतलब जैसा प्रोग्राम्ड ROM था उसी में एक, एक टर्म यहाँ पे आ गया ई, मतलब इरेजेबल, इरेज। तो ऐसा ROM, ऐसा ROM जिसको हम लोग इरेज कर सकते हैं, किसकी हेल्प से, यूवी रेज के। फिर इरेज करने के बाद वो खाली हो जाएगा। खाली हो जाने के बाद हम लोग किससे प्रोग्राम कर देंगे, पी ROM से हम लोग फिर से उसको प्रोग्राम कर सकते हैं। ठीक है, तो ई पी ROM में ध्यान रखना है हर एक सेल को इरेज करना होता है और फिर से उसको प्रोग्राम किसकी हेल्प से करेंगे, पी ROM से। चलिए नेक्स्ट आ रहा है double E P ROM. Double E P ROM में क्या होता है, आप लोग ध्यान से देखिएगा। देखिए इसका नाम क्या है, सबसे पहले पी ROM लिख देते हैं, ठीक है, ROM पी ROM, फिर आया ई, फिर आया ई, मतलब ऐसा ROM, ऐसा ROM जिसको हम लोग इरेज कर सकते हैं with the help of electricity. इस ई का मतलब हुआ इलेक्ट्रिसिटी। जैसे हम लोग में ई पी ROM में क्या था, यूवी रेज, इसमें हम लोग इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से इरेज करेंगे और फिर किसके प्रोग्राम कर देंगे, इस पी से हम लोग इसको प्रोग्राम्ड कर देंगे। ठीक है, तो हम लोग को ध्यान रखना है ई फॉर इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से इरेज, पी फॉर फिर से प्रोग्राम्ड। ठीक है, तो देखिए electrically erasable programmable read only memory. This can be erased and reprogrammed using an electrical charge. Electrical charge की हेल्प से हम लोग उसको इरेज कर सकते हैं और reprogrammed with the help of P ROM. E P ROM, double E P ROM was replacement for P ROM and E P ROM and later it is used for computer BIOS, B I O S, basic input output system में हम लोग इसको यूज़ करते हैं। डबल ई पी ROM को क्या हो गया, डबल ई पी ROM मेरा जो प्रीवियस हम लोग ROM में यूज़ करते हैं पी ROM और ई पी ROM, इसको हम लोग को रिप्लेस करके क्या हो गया, दोनों का एडवांस वर्जन क्या बन गया, डबल ई पी ROM. ठीक है, इसमें क्या था कि प्रोग्राम सिर्फ करते थे, इसमें हम लोग इरेजेबल यूवी रेस की हेल्प से करते थे। अब यहाँ पे इलेक्ट्रिकल चार्ज की हेल्प से प्रोग्राम भी इरेज करते हैं, पी ROM की हेल्प से हम लोग उसको प्रोग्राम भी कर सकते हैं। तो इसमें हम लोग का दोनों चीज़ आ गया और इसको हम लोग किसमें यूज़ करते हैं, बायोस में। ठीक है, ध्यान रखना है, क्लियर।
चलिए अब हम लोग देखते हैं double E P ROM requires data to be written or erased one byte at a time. Double E P ROM are used to store configuration parameters and in modern computer they replace BIOS CMOS memory. ठीक है, तो हम लोग को ध्यान रखना है कि double E P ROM requires data to be written or erased one byte at a time. क्या होता है डबल ई पी रोम में एक टाइम में एक ही बाइट डेटा को हम लोग इरेज कर सकते हैं। ठीक है, इसको हम लोग को ध्यान में रखना है। अगर हम लोगों को दोनों में डिफरेंस पूछे ई पी रोम और डबल ई पी रोम में, तो हम लोग ये ऐसा कहेंगे कि डबल ई पी रोम में हम लोग हर एक सेल डेटा को एक एक बाइट करके हम लोग अपने डेटा को इरेज करते हैं और लिखते भी उसी तरह है। प्रोग्राम भी हम लोग उसी तरह करते हैं, पहले एक बाइट लिखते हैं फिर दूसरा बाइट लिखते हैं, मतलब वन बाइट करके इरेज भी करते हैं हम लोग, प्रोग्राम भी वैसे ही करते हैं। ये हो गया डबल ई पी रोम। अब देखिए फ्लैश ई पी रोम क्या होता है। Double E P ROM, flash memory is a type of non volatile memory that erase data in units called block. ध्यान रखना है कि हम लोगों का ई पी रोम में जो डेटा इरेज हो रहा था वो किसके फॉर्म में हो रहा था, सेल। हर एक सेल को डिलीट करते थे हम लोग। अब इसमें देखिए flash memory is a type of non volatile memory that erases data in units called block. Block में हम लोग डेटा को इरेज करते हैं। A block stored on flash memory chip must be erased before data can be written or program to the microchip. ठीक है, देखिए क्या होता है कि फ्लैश मेमोरी जो चिप होते हैं इसमें डेटा को जब हम लोग रीप्रोग्राम्ड कर रहे होते हैं तो रीप्रोग्राम्ड करने के लिए जो पहले का प्रोग्रामिंग होता है उसको हम लोग को इरेज करना मस्ट है। अगर जब तक इस डेटा को हम लोग इरेज नहीं करेंगे तब तक हम लोग रीप्रोग्राम नहीं करेंगे। तो वही बोल रहा है कि हम लोग जब भी कभी डेटा को इरेज करते हैं तो कौन से फॉर्म में करते हैं, डेटा को ब्लॉक के रूप में। हर एक यूनिट को ब्लॉक कहते हैं। ब्लॉक के रूप में हम लोग डेटा को वहाँ से इरेज करते हैं और तब तक इसको प्रोग्राम नहीं करते हैं जब तक पुराना वाला जो प्रोग्रामिंग होता है उसको हम लोग इरेज ना किए हों। ठीक है, it is more expensive than other hard drive and RAMs. ठीक है, ये ज़्यादा कॉस्टली होता है। It can be erased only limited number of times. ये ऑल टाइम इरेज नहीं कर सकता है, लिमिटेड नंबर ऑफ टाइम्स की इसके कुछ ना कुछ रूल्स हैं, उस रूल्स को हम लोगों को ध्यान में रखना है। ठीक है, फ्लैश मेमोरी में क्या होते हैं कि जो डबल ई पी रोम में होते हैं उसमें क्या होते हैं, जो डेटा इरेज भी होता है और मेरा स्टोर भी होता है वो वन बाइट कर करके डेटा स्टोर होता है। बट फ्लैश मेमोरी में क्या होता है, डेटा जो मेरा इरेज होता है वो पूरे यूनिट में होता है, जिसको <coughs> जिसको हम लोग ब्लॉक्स कहते हैं, उसमें हम लोगों का डेटा इरेज होता है। ठीक है, ध्यान रखना है दोनों में डिफरेंस। अब देखिए मेमोरी मेजरमेंट क्या होता है। The data is measured in terms of bits in the memory. A bit is a single binary value that may be zero और वन। ठीक है, तो जो मेरा डेटा होता है, जिस मेमोरी में जो डेटा होता है उसको हम लोग किस तरह मेज़र करते हैं, बिट्स के फॉर्म में। तो बिट जो होता है किसी भी, उसको सिंगल वैल्यू को बिट कहते हैं, मतलब जीरो या वन को हम लोग बिट बोलते हैं। मतलब एक एक बिट, एक एक बिट का मतलब एक बिट जीरो या वन, तो ये एक बिट हुआ, ये दूसरा बिट हुआ। ठीक है, ध्यान रखना। A nibble is a group of four bit.
चार बिट के ग्रुप को निब्बल बोलते हैं, ध्यान रखना है, ठीक है। ए बाइट, अब बाइट क्या होता है? A byte is a group of eight bit and is equal to one character. ध्यान रखना है कि बिट और बाइट में क्या डिफरेंस है, आप लोग अच्छे से देखिएगा, बहुत लोग इसमें कंफ्यूज करते हैं। बिट मतलब क्या हुआ, एक एक सिंगल वैल्यू, जैसे जीरो या one, this is bit. And nibble क्या हो गया, nibble is a group of four bit, मतलब एक दो तीन चार, these are nibbles. And byte क्या हो गया, byte is a group of eight bit, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसका जो ग्रुप हो गया इसको बाइट बोलते हैं, या फिर इसको इक्वल्स टू वन कैरेक्टर, एक कैरेक्टर के इक्वल टू बाइट होता है, ठीक है, ध्यान रखना है। अब यहाँ से हम लोग देखिए, इसको हम लोग पढ़ेंगे अच्छे से, इसको आप लोग इस टेबल को अच्छे से ध्यान रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में भी पूछेगा और आगे आपके कंपटीशन एग्जाम में भी ये बहुत बार पूछता है, तो ध्यान रखिए किसी भी कंपटीशन एग्जाम में ये टेबल कहीं ना कहीं आपसे पूछेगा ही, ठीक है। तो one bit, bit is single digit zero और one, one nibble is four digit, four digit, sorry four bit के होते हैं, मतलब जीरो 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 जीरो, तो वो क्या हो गया एक निब्बल। वन बाइट क्या हो गया, एट बिट के इक्वल होते हैं, एट बिट मतलब जो हम लोग लिखते हैं suppose zero one one zero zero one, ठीक है, वन जीरो, ये क्या हो गया मेरा एट बिट। अब देखिए one kilobyte one zero two four bytes, ध्यान रखना है। वन के बी में क्या होता है, वन के बी में एक सौ चौबीस बाइट्स होते हैं, इसको ध्यान रखिएगा, एक सौ चौबीस, one zero two four bytes. One M B में one zero two four K B, देखना है, one M B equals to one zero two four K B, ठीक है, one G B equals to one zero two four M B, ध्यान रखना है। वन टी बी, देखिए इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, K B, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zettabyte, yottabyte, ब्रोनो, brontobyte and geobyte, इसको ध्यान रखना है। इसको हम लोग जिस तरह के जी, मीटर, सेंटीमीटर इस तरह हम लोग पढ़े हैं, उसी तरह हम लोग को कंप्यूटर साइंस के लिए ये चीज़ ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। Terabyte one zero two four gigabyte, ठीक है, फिर one petabyte one zero two four, तो वन जीरो टू फोर से ये, अ, बढ़ता जा रहा है। इस चार्ट को आप लोग अच्छे से ध्यान रखिएगा और इस पॉइंट को अच्छे से देखिएगा, ठीक है। किलोबाइट सबसे पहले आता है bit, nibble, byte, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zettabyte, yottabyte, brontobyte and geobyte. देखिए जिस तरह इसमें हो रहा है 1024 से ये सब बढ़ता जा रहा है, ठीक है, ध्यान रखना है, 1024 से ये बढ़ता जा रहा है। जैसे देखिए वन के B, one K B equals to one zero two four byte है, बाइट्स not bit, इसको ध्यान रखना है, बाइट्स है not bits. तो और बाइट्स क्या है, एक बाइट्स किस, क्या किसके इक्वल होता है, तो आपका एट बिट्स के इक्वल होता है, एट बिट्स के इक्वल, ठीक है। इस चीज़ को हम लोग अच्छे से देखेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। आप लोगों को कहीं भी यहाँ पे प्रॉब्लम हो, इस चार्ट को आप लोग अच्छे से देखिएगा। मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, किसी भी कंपटीशन एग्जाम में ये ज़रूर पूछता है, ठीक है, तो ध्यान रखिए।
कोई भी प्रॉब्लम हो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। Thanks for watching.